Hello dear student, I welcome you again in this Sachchidanand learning channel. Student, English grammar का ये प्रैक्टिस पार्ट चल रहा है, सेकेंड पार्ट है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से। इसके पहले हमने पार्ट वन बताया है, यदि नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ा हुआ है, वहां से जाकर के चेक करें और एग्जाम की प्रिपरेशन करें। साथ ही डिस्क्रिप्शन में हमने English Grammar का प्लेलिस्ट बनाया है, वहां से जाकर के आप सारे ग्रामर के क्वेश्चन आंसर चेक कर सकते हैं। साथ ही आपको वहां पर प्रोज, पोएट्री, अवस्था पूरा चैप्टर कवर किया गया है, क्वेश्चन आंसर वहां पर जाकर के चेक कर सकते हैं। तो बोर्ड एग्जाम में देखें आपका जो सी सेक्शन है ग्रामर का, इसमें से 25 मार्क आपके ग्रामर दिया करता है। तो इसमें से छोटे-छोटे क्वेश्चन पर आधारित, जैसे नरेशन है, सिंथेसिस है, ट्रांसफॉर्मेशन है, साइंटेक्स, इडियम, फ्रेजेज है, साइनोनिम, एंटोनिम, होमोफोन्स और ट्रांसलेशन, ये इसमें कवर किया जाएगा। इसके अंतर्गत आपको 25 मार्क मिलेंगे। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हमने यहाँ पर रखा है। पहला क्वेश्चन डायरेक्ट इनडायरेक्ट से है। The poor girl said to him please help me in my hour of need. तो यहाँ पर प्लीज शब्द का प्रयोग किया गया है और यह जो सेंटेंस है ये आपका इम्परेटिव सेंटेंस है। इसमें प्लीज को हटा करके हम यहाँ पर कंजक्शन टू का प्रयोग करेंगे और यहाँ पर सेड टू के स्थान पर इसके वाक्य के भाव के अनुसार चूंकि अनुरोध कर रही है वह, इसलिए यहाँ पर रिक्वेस्टेड कर दिया जाएगा। तो क्या हो जाएगा, और पर्सन इत्यादि में हम परिवर्तन, अ, रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट के अनुसार कर देते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा the poor girl said to को आप रिक्वेस्टेड कर देंगे, रिक्वेस्टेड हिम। यहाँ पर प्लीज इत्यादि शब्द को हटाकर इन्वर्टेड कामा को हटाइए और कंजक्शन टू का प्रयोग करिए। The poor girl requested him to help me लिखा है तो हेल्प वही रहेगा, मी फर्स्ट पर्सन के प्रोनाउन है तो सब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा रिपोर्टिंग वर्ब के। गर्ल के लिए हर हो जाएगा, हर इन माई है फर्स्ट पर्सन का तो इसके अनुसार गर्ल के लिए हर हो जाएगा, in her hour of need. तो ये पहला डायरेक्ट इनडायरेक्ट था। दूसरा क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमने डायरेक्ट इनडायरेक्ट से ही दिया है। The teacher said to me did you not completed your homework yesterday, did you not complete your homework yesterday. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। तो ऐसे वाक्यों का हम लोग इनडायरेक्ट बनाते समय सेड टू को क्या कर देते हैं, आस्क्ड का प्रयोग करते हैं। और यहाँ पर यदि सहायक क्रिया did, is, R, M जो भी सहायक क्रिया हो, do, does, तो यहाँ पर इफ या वेदर लगाते हैं, ये हटा करके इन्वर्टेड कामा। और यदि question words what, how, when इत्यादि से शुरू हो तो उन्हीं, अ, को कंजक्शन के रूप में प्रयोग करते हैं। बाकी टेंस और पर्सन में परिवर्तन यथावत जो है असर्टिव सेंटेंस की भांति हम लोग कर देते हैं। तो यहाँ पर the teacher asked me यहाँ इफ़ लगाएंगे, इफ़। अब देखें यहाँ पर यू, इसको जो है सिंपल सेंटेंस में बदला जाता है। इसमें सबसे पहले आप कर्ता क्रिया कर्म के अनुसार सेट करेंगे। You second person का प्रोनाउन है तो रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलता है, तो मी, मी के अनुसार यहाँ सब्जेक्ट के रूप में आई हो जाएगा। इफ़ आई, अब जो टेंस है बदल जाएगा, चूँकि ये पास्ट टेंस में इधर का दिया था तो इसके अनुसार रिपोर्टिंग वर्ब के अनुसार इसको ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है तो उसको पास्ट परफेक्ट टेंस में बदल देंगे, तो आई हो जाएगा। I had not completed your को हटा करके जो है माई कर देंगे आई के रूप में अपने लिए, ठीक है। इसको सेकंड पर्सन है तो सेकंड पर्सन के प्रोनाउन को मी के अनुसार माई हो जाएगा। होम वर्क और ये जो यस्टरडे है इसका दूरी बताने वाले शब्द में प्रीवियस डे में चेंज कर देंगे, homework the previous day. Question number 2 देखें, हमने दिया कंबाइन द फॉलोइंग सेंटेंस। इसको क्या करना है, जोड़ना है, सिंथेसिस करना है। यहाँ पर सिंपल सेंटेंस में I saw a bear I ran away, तो दोनों सब्जेक्टों में, दोनों सेंटेंसों में सब्जेक्ट तो एक ही है देख रहे हैं और वर्ब डिफरेंस है, तो जो काम पहले होता है उसी को हम लोग पहले इसमें हम पार्टिसिपल में बदलेंगे। यहाँ पर सा को I N G का प्रयोग करके इसमें पार्टिसिपल में बदल देते हैं। देखिए इस प्रकार से इसका सिंथेसिस होगा। सीइंग ए बियर, यहाँ कामा लगाएंगे, आई रैन अवे, ये, ये जो है प्रेजेंट पार्टिसिपल का प्रयोग करके बनाया जा रहा है। प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है, जब हम इसके जो काम पहले हो रहा है उसके वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में I N G लगा करके, आ, इसको सब्जेक्ट को हट-, लगाते हैं, साथ ही साथ यहाँ पर अर्ध विराम लगा करके सेकंड सेंटेंस को लिख दिया जाता है। तो भालू को देखते हुए मैं भाग गया, आई रैन अवे, ये सिंपल सेंटेंस में बदल गया। अगला देखिए ट्रांसफार्मर, हम ट्रांसफॉर्म द फॉलोइंग सेंटेंस दिया है, तो यहाँ पर इनको एक वाक्य से दूसरे वाक्य में बदलना है, इसको पॉजिटिव डिग्री में बदलना है, इसको एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में। यहाँ पर देखिए Vikramaditya was the greatest king in the history, तो Vikramaditya was the greatest king, ये सुपरलेटिव डिग्री है। सुपरलेटिव डिग्री की क्या पहचान होती है, जो सुपरलेटिव वर्ड होते हैं यहाँ पर ग्रेट, ग्रेटर, ग्रेटेस्ट, ये सुपरलेटिव वर्ड है, इसके पहले द का प्रयोग है, ये सबसे बड़ी पहचान है। तो यह सुपरलेटिव डिग्री को इसको पॉजिटिव डिग्री में हम कैसे बदलते हैं, एज डॉट डॉट सो का प्रयोग करके। और यहाँ पर देखेंगे कि Vikramaditya was the greatest king in the history, तो इसको हम इस प्रकार से no other king was so great as Vikramaditya in the history, ऐसे करके हम इसको पॉजिटिव डिग्री में बदल देते हैं सो एज का प्रयोग करके, और इसके पहले हम निगेटिव, अ, वर्ड का प्रयोग करते हैं। तो प्रारंभ में हम नो अदर का प्रयोग करेंगे, no other king was so great as Vikramaditya in the history. तो इतिहास में कोई ऐसा किंग नहीं था जो कि विक्रमादित्य जैसा ग्रेट था, महान था।
इस प्रकार के सेंटेंसों को इस तरह से हम लोग कन्वर्ट करते हैं। अगला देखें, दिए हमने it is very high mountain. अब इस सेंटेंस को हम लोगों को एक्सक्लेमेटरी में बदलना है। एक्सक्लेमेटरी का मतलब कि आगे हम लोगों को संबोधन का चिन्ह लगाना है। तो ऐसे सेंटेंसों में क्या होता है कि जो वेरी होता है इसके स्थान पर हाउ या व्हाट का प्रयोग करके और इज को लास्ट में लगा करके संबोधन चिन्ह लगा देते हैं। देखें यहाँ दिया है it is very high mountain, तो इसको हम लोग यानी कि यहाँ पर बता रहे हैं कि बहुत ही ऊंचा पर्वत था। तो प्रारंभ में हम वेरी को हटा करके इसके जगह पर हाउ लिखेंगे, how high mountain it is. तो एक सिंपल सेंटेंस को, उसको असर्टिव सेंटेंस को हम एक्सक्लेमेटरी में बदलते समय लास्ट में हम संबोधन का चिन्ह लगाएंगे और ये जो देख रहे हैं इज सहायक क्रिया वो लास्ट में लगा दिया गया। तो how high mountain it is, ये बदल गया एक्सक्लेमेटरी में, विस्मय सूचक वाक्य में। अगला साइंटेक्स भी दो नंबर का आपका बोर्ड एग्जाम में आता है। तो यहाँ पर क्या करना है कि करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंस, इसके अंतर्गत वाक्य दिए रहेंगे, कहीं ना कहीं त्रुटियां होगा उसको सही करना है। जैसे यहाँ पर देखेंगे पहला हमने दिया है कि आई सा डियर्स देयर, तो यहाँ पर ये गलत है वाक्य, क्योंकि डियर खुद में एक बहुवचन होता है, इसमें यस का प्रयोग नहीं किया जाता। तो यहाँ पर होगा आई सा डियर देयर, यहाँ यस हटा देंगे, आई सा डियर देयर. दूसरा देखिए हर हेयर्स वेयर करली, उसके बाल घुंघराले थे, घुंघरूले थे। तो यहाँ पर हेयर प्लूरल में नहीं होता, इसमें यस का प्रयोग नहीं किया जाएगा। इसका आंसर यही होगा कि हर हेयर वाज करली, और उसके साथ हम वेयर का प्रयोग नहीं करेंगे, वाज लगाएंगे, हर हेयर वाज करली। अगला देखेंगे the sun rises in east, तो इसमें क्या त्रुटि है, इसमें ये त्रुटि है कि कोई भी दिशा होता है उसके पहले कोई आर्टिकल द का प्रयोग होता है, तो the sun rises in the east यहाँ होगा, ठीक है। अगला he is junior than me, जहाँ दो वस्तुओं का कंपैरिजन किया जाता है वहाँ then का तो प्रयोग होता ही है, लेकिन तीन वर्ड याद रखें, तीन जो शब्द होता है जूनियर, सीनियर, सुपीरियर, उनके साथ then का प्रयोग न करके बल्कि यहाँ टू लगाएंगे, तो he is junior to me, ये करेक्ट होगा। अगला देखिए बैरन, ये एंटोनिम लिखना है, विलोम शब्द लिखना है। बैरन, बैरन माने होता है बंजर, इसका होगा fertile, F E R T I L I, fertile माने क्या होता है उपजाऊ। पैट्रियट माने देशभक्त, देशभक्त का उल्टा क्या होगा देशद्रोही, उसको बोलते हैं rebellion, R E B E double L I O N, rebellion माने देशद्रोही। अगला देखें दिया है साइनोनिम्स, साइनोनिम्स माने पर्यायवाची शब्द लिखना। वेंडर माने होता है विक्रेता, इसका कर देंगे seller, S I double L E R. फिर ट्रेमेंडस माने बड़ा होता है, विशाल होता है, इसका कर देंगे huge, large. So thank you student, इसको रिवीजन कर लेंगे, ग्रामर पोर्शन है, इस तरह से प्रैक्टिस पार्ट है। So thank you.